जेनेरिक Programming, ये हमारा इस वक्त टॉपिक है। जेनेरिक Programming से पहले हम ये देखना चाहते हैं कि जेनेरिक Programming की ज़रूरत क्या पेश आई, ये टर्म क्या है, इसको तो बाद में देखेंगे, पहले हम प्रॉब्लम देखते हैं जिसका सोल्यूशन जेनेरिक Programming है। देखिए, हमारे पास एक फंक्शन है, फॉर एग्जांपल एक प्रिंट का फंक्शन है। आप इस तरह फंक्शन लिखेंगे, following function print an array of integer. अगर आपने यही फंक्शन लिखना हो करेक्टर अरे को प्रिंट करने का, तो आप ये काम करेंगे। फ्लोट, तो आप फ्लोट लेंगे, तो आप क्या करेंगे, डिफरेंट किस्म के फंक्शंस बनाते हैं, राइट। डबल, फ्लोट, जो भी आप चाहें, यानी कि आपको हर डाटा टाइप के लिए फंक्शन बनाना पड़ेगा अलहदा से। अब बात यह है कि अगर हमारे पास ये अरे की एक क्लास हो, अगर हमारे पास अरे की एक क्लास हो और आपको पता है अरे तो इंटीजर की अरे है, फ्लोट की है, डबल की है, डिफरेंट चीज़ों की अरे है हमारे पास, तो हम क्या करेंगे, हमें अगर इन डिफरेंट टाइप्स की अरे बनानी पड़ी तो हमें उतनी अरे की क्लासेस बनानी पड़ेंगी, राइट। यानी मैंने क्या किया, इंटीजर की अरे, इंटीजर पॉइंटर साइज बता दिया, फिर मैं कहूँगा करेक्टर पॉइंटर साइज बता दिया, डबल पॉइंटर साइज बता दिया। तो मैं ये काम करूँगा, तो अंदर तो सारी लॉजिक सेम है। तो अब हम क्या करेंगे, देखिए अगर आप बात करेंगे फंक्शन ओवरलोडिंग की तो वो एक सोल्यूशन है, लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं मैंने क्लास बनाई है अरे की, ठीक है, या आपने प्रिंट, चलो प्रिंट का फंक्शन मैं कह रहा हूँ, अगर आपका एक प्रिंट का फंक्शन ही है, आपने वो फंक्शन बनाना है और आप चाह रहे हैं कि मैं जो भी इसको टाइप दूँ वो उस टाइप की अरे प्रिंट करे। करेक्टर के लिए डिफरेंट उसको आपको फॉर्मेट चाहिए और नंबर के लिए डिफरेंट चाहिए आपको फॉर्मेट, ठीक है। तो अगर आप कहते हैं चलो यार फॉर्मेट को भी हम स्किप कर देते हैं, हमें प्रिंट चाहिए, ठीक है, इंटीजर का भी, हमें फ्लोट का भी चाहिए, हमें हर एक का चाहिए। तो एक फंक्शन हमने बनाया, एक नहीं, एक से काम नहीं होगा, हमारे मल्टीपल फंक्शन बनेंगे, राइट। अब अगर आप क्लास बनाएंगे तो आप, आपको हर एक की अलग क्लास बनानी पड़ेगी, अरे की, इसके अलावा आपको फ्लोट की, डबल की, हर चीज़ की आपको अलग क्लास बनानी पड़ेगी। तो इस जो प्रॉब्लम का जो सोल्यूशन है वो है हमारे पास ये जेनेरिक Programming. हमें एक क्लास बनानी है, एक क्लास बनानी है जो कि, जो क्या करे सबके लिए यूज़ हो, अदरवाइज ये प्रॉब्लम आएगी। अगर आपको एक, किसी एक की लॉजिक में चेंज करनी पड़ी तो आपको सबकी क्लासेस में चेंज करना पड़ेगा, हर एक के लिए। आप कहते हैं यार वो मेरा तो प्रिंट का फंक्शन है या मेरा मैक्स का फंक्शन है, वो अब मैं इस एल्गोरिथम से लिखूंगा बाइनरी सर्च से, तो सब में जाके चेंज करना पड़ेगा। तो हमारे पास क्या आती है term generic Programming. Generic Programming क्या करती है, ये आपकी जो है एब्स्ट्रैक्शन आती है इसके अंदर। क्या है abstraction? Generic programming refer to program containing generic abstraction, यानी जेनेरिक लेवल पे एब्स्ट्रैक्शन आ जाती है। जब हम अरे डिफाइन करने जाएंगे तो हम उसे ये कहेंगे कि ये अरे का क्लास तुम बनाओ फॉर पर्टिकुलर टाइप, यानी हम उसको जो है डिक्लेरेशन टाइम के ऊपर टाइप बता देंगे कि ये अरे इंटीजर की बनेगी, ये अरे फ्लोट की बनेगी, ये अरे डबल की बनेगी। सो ये कहलाती है generic programming. Generic program abstraction, यानी एब्स्ट्रैक्शन मतलब फंक्शन और classes can be parameterise with the type. इसका ये मतलब है कि इसको हम टाइप के साथ पैरामीटराइज कर सकते हैं और इस ये एब्स्ट्रैक्शन आपकी हर एक के लिए डिफरेंटली काम करेगी। तो अब हमने ये देखना है कि ये किस तरह काम करती है। ये हमारी बेसिक टर्म थी कि जेनेरिक Programming होती क्या है। जेनेरिक Programming ये है कि हमें एक ऐसा सोल्यूशन चाहिए जो कि हमारी एक ही, यानी कि एक ही फंक्शनैलिटी हमारी सेम है लेकिन टाइप डिफरेंट है। हमें डिफरेंट टाइप के लिए वो फंक्शन, वो फंक्शनल हमने परफॉर्म करना है। बट I want कि जैसे लिखा हुआ क्लास एरे, तो मेरे पास क्या होना चाहिए, मुझे ये ना बताना पड़े ये बूलियन की अरे है, ये अरे डबल की है, ये अरे फ्लोट की है, किसकी है। हर एक के लिए अलग क्लास नहीं, बल्कि मैं रन टाइम पे बता दूंगा। जैसे रन टाइम नहीं कहेंगे हम इसको, मैं उसको डिक्लेयर करते हुए बता दूंगा, कुछ ऐसा काम करूंगा कि क्या होगा, मुझे ये अरे को डिक्लेयर करते हुए हम बता देंगे कि भाई ये अरे जो है ना ये आप डबल की बनाएं, ये अरे फ्लोट की बनाएं। ठीक है, तो पहले हम देखेंगे इसको कि ये क्या चीज़ है और इसके एडवांटेजेस क्या होंगे। इसके एडवांटेजेस है रीयूजेबिलिटी। कैसे रीयूजेबिलिटी होगी? मैंने एक चीज़ बनाई है एक काम के लिए, अब मैं उसको रीयूज़ कर रहा हूँ दूसरी टाइप के लिए, ये रीयूजेबिलिटी है। राइटेबिलिटी और मेंटेनेबिलिटी, यानी इस पर कोड की आपको ये आ रहा है कि आप कम कोड करेंगे। अगर मैं 10 डाटा टाइप के लिए अरे का क्लास बनाऊंगा और एक तरफ मैं एक क्लास बनाऊंगा तो डेफिनेटली आपको क्या होगा, आपका कोड भी कम करना पड़ेगा और इसको मेंटेन करना भी आसान है। अगर एक टाइप में बग आ रहा है तो आपको वो बग अगर आइडेंटिफाई हुआ है कोड क्योंकि सेम होगा, तो अगर आप ये यूज़ नहीं करते तो आपको हर जगह कोड करना पड़ेगा। लेकिन अब इसमें क्या होगा, आप सिर्फ और सिर्फ चेंज करेंगे एक जगह पे। सो ये इसके एडवांटेज हैं। अब हम कैसे करते हैं सी प्लस प्लस में, ये टेम्पलेट्स के ज़रिए होता है। तो हमारे पास दो किस्म के टेम्पलेट्स होते हैं, फंक्शन टेम्पलेट और क्लास टेम्पलेट। करता क्या है कंपाइलर आपका, ये आपकी टाइप को देखते हुए डिफरेंट कोड इंटरनली जनरेट कर देता है। ठीक है, ये आपकी टाइप को देखते हुए डिफरेंट कोड आपका जनरेट कर देगा। तो उससे क्या होगा, आपको जो है आप ये कह सकते हैं कि आपको वो फी-, वो फीचर आपको मिल जाएगा जिसकी अब हम बात करें, जिसको हम जेनेरिक Programming कहते हैं। तो इसके अंदर अब हम देखेंगे ये कैसे होता है, ये मैं आपको थोड़ा बता, बता देता हूँ, फिर हम इसको प्रैक्टिकली करेंगे। ये अगर जैसे हमारे पास एक फंक्शन है, this is one function जिसमें हमने क्या किया है, इंटीजर का फंक्शन है मैक्स के, इसमें से आपने बताना है मैक्स कौन सा है और मिनिमम कौन सा है।
राइट। इसमें हमने ये बताना है कि मैक्स और मिन कौन सा है। तो आपको ये तो इंटीजर के लिए है, अगर आपको फ्लोट के लिए करना पड़े तो आप फ्लोट का लिखेंगे। सो नाउ इसके लिए हमारे पास ये राइट साइड पे जो हमारा कोड है टेम्पलेट फंक्शन, हम एक टेम्पलेट बना लेते हैं। जो टी है ये आपके टेम्पलेट को रिप्रेजेंट करता है, ये एक आपकी जो है ये आपकी एक पैरामीटर टाइप है ये। तो ये हम ऐसे लिखेंगे, अंदर लॉजिक में हमारी कोई चेंज नहीं आई, देख लें टाइप हमारी चेंज है। जो हम इसको अब पास करेंगे, जो टाइप हम इसको पास करेंगे फंक्शन को, वो उस तरह की टाइप बन जाएगी। फंक्शन टेम्पलेट काफ़ी टाइम इसका आपका टाइम बहुत बचाता है। Only need to write one function और ये आपके लिए बहुत सी डिफरेंट टाइप के लिए काम करेगा। टेम्पलेट फंक्शन आपका कोड को रिड्यूस करता है और मेंटेन करने में आसानी होती है। काम कैसे करता है? C plus plus doesn't compile template function directly, याद रखिएगा डायरेक्टली कंपाइल नहीं होते, बल्कि it replicate the template function and replace the template type parameter with actual type when compiler encounter the call to a template function at compile time. क्या मतलब है इसका? जब आप कंपाइलर को ये कहते हैं कि मुझे इंटीजर टाइप का फंक्शन दे दे, तो वो कंपाइल टाइम के ऊपर आपको क्या कर देगा, उसका कोड जनरेट करके अंदर इंटरनली दे देगा। ठीक है, तो क्या करता है ये आपका उसका कोड इंटरनली ये काम करके उसको उसे हैंडल कर लेता है, यानी उसको उसने उसको रेप्लिकेट कोड खुद जनरेट किया, ना कि वो आपसे आपको कॉपी पेस्ट करके दो बार इंटीजर के लिए फ्लोट के लिए हर एक के लिए कोड लिखना पड़े। The function with actual type is called function template instance. जो एक्चुअल टाइप, दो किस्म की टाइप होती है, आपने पढ़ा था जब हम फंक्शन की बात करते हैं, ठीक है, कौन कौन सी टाइप है? एक आपके पास होता है फॉर्मल पैरामीटर और एक होता है आपके पास एक्चुअल पैरामीटर। तो जो फंक्शन के एक्चुअल टाइप कहलाती है वो फंक्शन के टेम्पलेट इंस्टेंस कहलाता है। The function with actual types, जो आपकी एक्चुअल टाइप होती है वो फंक्शन का टेम्पलेट का इंस्टेंस कहलाएगा। सो सी दिस, ये हमारा एक टेम्पलेट बना हुआ है प्रिंट का। राइट साइड पे जो मैंने लिखा है टेम्पलेट, तो बल्कि पहले अब इसको थोड़ा हम देखते हैं, इसका प्रैक्टिकल चेक करते हैं, प्रैक्टिकली हम इस चीज़ को देखते हैं, तो उसके बाद हम इसकी स्पेशलाइजेशन की तरफ जाएंगे, ये स्पेशलाइजेशन क्या होती है इसकी। So I am just stopping till here. तो पहले हम इसका नेक्स्ट क्लिप में हम इसकी प्रैक्टिकल देख लेते हैं, जो हमने प्रीवियस जितनी बात की है यहाँ तक कि कैसे बनते हैं ये जो हमने ये सारे फंक्शन बनाए, इनको हम प्रैक्टिकली करके देखते हैं कि फंक्शन टेम्पलेट जो है वो किस तरह हमारा काम करता है। Let's see in our next clip function template की प्रैक्टिकल।